Hello friends, this is Mrinal, welcome to my channel. मेरे चैनल आपको स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, क्योंकि मेरा वीडियोस बहुत दिनों से आपके पास में आया नहीं है। क्योंकि मैं बताऊं, मैं एक बैंकर हूँ, तो, तो ये जो महीना है ये है क्वार्टर एंड है, दिसंबर का महीना है, तो मेरे लिए बहुत ही क्रुशियल टाइम रहता है ये महीना, क्योंकि रात भर काम करना पड़ता है ऑफिस में। मैं एक सैलरीड पर्सन हूँ, ना कि बिजनेस पर्सन। तो मेरी जो कमाई की जरिया है वो मेरी सैलरी है, ना कि मेरा यूट्यूब चैनल है। तो ये जो मेरा एक मेरा एक तरह का हॉबी है मान सकते हो, ये मेरा एक तरह का पैशन है कि मैं एक थोड़ा सा कुछ नॉलेज शेयर करूँ, तभी मैंने चैनल बनाया। क्योंकि मार्केट में क्रिप्टो रिलेटेड जो सारे अफवाहें फैला के रखे हैं, जो सारे गलत इन्फॉर्मेशन दे के रखे हैं, तो बहुत सारे लोगों का पैसा डूब रहा है क्रिप्टो में। क्रिप्टो एक बहुत ही अच्छी प्लेटफॉर्म है, लेकिन नॉलेज की कमी की वजह से बहुत सारे लोगों का पैसा जा रहा है। उसके चलते लोगों की एक इंप्रेशन, एक इंटेंशन बहुत गलत हो रहा है इसके ऊपर। तो ये मेरा खास मकसद है। तो चलिए आज का वीडियो ये साल का हो सकता है कि लास्ट वीडियो है, क्योंकि ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर है। तो आशा करता हूँ ये जो मैं, ये जो साल है ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आगे का जो नया साल आने वाला है वो भी बहुत अच्छा हो सकता है, पॉसिबिलिटीज है जो कि हम आगे जाके बात करेंगे रिगार्डिंग क्रिप्टो रिलेटेड, ठीक है। तो आज के वीडियो क्रिप्टो, अ, Grove Token के बारे में है, जो कि आपका रिक्वेस्ट बहुत दिनों से था, तो ये मेरा लिस्ट में था। तो चलिए आज के वीडियो Grove Token के बारे में बात करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरा ये डिस्क्लेमर है, this video is only for the educational and information purpose. If you want to invest in any token और any coin then please do your own research. तो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं Grove Token के बारे में। देखिए Grove Token का जो पहला टैगलाइन है, the for the healthier and the wealthier future, और एक तरह का ग्रीन टोकन है। अगर आप उसको देखोगे मेन हेडलाइन ग्रीन टोकन, ये ग्रीन टोकन का मतलब क्या है? देखिए अगर आप उसका थोड़ा सा, आ, आ, एफ ए क्यू में जाके चेक करोगे तो यहाँ पे मेंशन है what is the Grove token, a green token. ये ग्रीन टोकन क्यों है? क्योंकि ये एक तरह का blockchain technology के साथ में अपनी बिजनेस आइडिया को उन्होंने कुछ तो इंटीग्रेशन किया है। हालांकि कुछ मुझे मतलब समझ में नहीं आ रहा है। ये blockchain technology को अगर आप कोई बिजनेस में डाल रहे हो और अपने बिजनेस के साथ लिंकिंग करो तो लिंकिंग कुछ तो एक फंडा होना चाहिए। तो यहाँ पे एक ऐसा उन्होंने फंडा बना, देखिए ये एक तरह का सोलर एंड हाइड्रोपोनिक फार्मिंग करने वाले हैं, और इसी फार्मिंग में जो भी उनको यहाँ पे कलेक्ट आएगा पैसा, ये टोकन आप खरीदोगे तो कुछ पैसा उनके पास आएगा, तो उसी पैसे से वो क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे solar and renewable energy and hydroponic farming. जो छोटे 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 जो पौधे दिख रहे हैं आपको जो स्क्रीन पे, यही छोटे छोटे पौधे जो होते हैं इसी को ही हाइड्रोपोनिक फार्मिंग कहते हैं। इसका मतलब ऐसा एक फार्मिंग है जिसमें सॉइल की कोई जरूरत, मिट्टी की कोई जरूरत नहीं है। यानी प-, पौधा लगाओगे, अभी पेड़ लगाओगे जो भी है, या नॉर्मली पेड़ नहीं होता, पौधे ही होते हैं हाइड्रोपोनिक फार्मिंग में। छोटे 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 जो पौधे होते हैं, हर्ब्स होते हैं, टमाटोज होते हैं, या फिर लेटस ले लो आप, जो सब जितने से छोटे छोटे जो, उम, पौधे जैसा जो भी है उसी को ही हाइड्रोपोनिक फार्मिंग करते हैं। यानी बिना मिट्टी को यूज किए हुए ओनली पानी में इसी पौधे को लगा के उसको ग्रो करते हैं। तो देखिए इसके फायदा क्या है, कोई भी अगर पौधे को या फिर मिट्टी में डालते हो तो उसमें पानी की खपत ज़्यादा होता है, यानी पानी का ज़्यादा यूटिलाइजेशन होता है, क्योंकि मिट्टी में ज़्यादा ज़्यादातर पानी जो होता है मिट्टी चूस लेता है। उसके बाद में अगर धूप होता है तो सारे मिट्टी से जो पानी है वो सूख जाता है, तो पानी का जो वेस्टेज ज़्यादा होता है नॉर्मल जो फार्मिंग करते हैं, फिर नॉर्मल जो गार्डनिंग वगैरह करते हो। लेकिन हाइड्रोपोनिक फार्मिंग में पूरे पानी में ही पौधे रहते हैं और उसको ढक के रखा जाता है, तो वहाँ पे जो लाइटनिंग यानी जो सूर्य की जो किरण आता है यहाँ पे, या फिर जो हीट अंदर से रहता है, या फिर जो टेम्परेचर जो रहता है वो सारे सेट रहता है, और उसी टेम्परेचर, उसकी लाइट्स एंड जो टेम्परेचर जो भी है उसको मेंटेन करने के लिए वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हेवी इक्विपमेंट लगा जाता है, जिसके लिए बहुत ही इलेक्ट्रिक का जो यूजनेस होता है बहुत ज़्यादा होता है। तो देखिए ब्लॉकचेन इंडस्ट्री में सबसे बड़ा जो दिक्कत है वो है इलेक्ट्रिसिटी, और ये हाइड्रोपोनिक फार्मिंग के भी सबसे बड़ा दिक्कत है इलेक्ट्रिसिटी। यहाँ पे भी इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा लगता है, तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, सोलर एनर्जी को उन्होंने यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन किया है। यानी वो चाहते हैं कि जो हमारा जो जो भी एनर्जी, जो भी हमको इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी लगेगा वो उसी के लिए हम सोलर को इस्तेमाल करने वाले। तो इसी चलते हाइड्रोपोनिक फार्मिंग करेंगे और उसमें से जो प्रॉफिट आएगा वो प्रॉफिट ही उनकी कंपनी को चलाएगा। लेकिन उन्होंने ब्लॉकचेन के साथ डाला है क्यों? क्योंकि अभी के डेट पे मार्केट में अगर आपको देखोगे सबसे ज्यादा जो है ब्लॉकचेन इंडस्ट्री में या फिर क्रिप्टो में लोगों का इंटरेस्ट आ रहा है। तो इसलिए जो फार्मिंग किए और फार्मिंग पे चलाने के जो पैसा आएगा ऐसे तो बाहर से ले नहीं पाएंगे, तो इसलिए उन्होंने एक तरह का स्ट्रैटेजी बनाया कि ब्लॉकचेन के साथ ही कुछ कर दीजिएगा, पैसा ऑटोमेटिकल आ जाएगा और हम उसको फार्मिंग करेंगे। ठीक है, फार्मिंग कर लीजिएगा, लेकिन ब्लॉकचेन के साथ इसका इम्प्लीमेंटेशन किया है। देखिए इनका अगर देखोगे यूटिलिटी, उनके पास में दो चीजें, एक तो उनका एक वॉलेट आने वाला है और एक उनका एक्सचेंज है। तो वॉलेट जो है वो है Green Keeper करके वॉलेट है, और उन्होंने कहा है जितने सारे टोकन्स है, जो टोकन्स में mining का फीचर नहीं है, यानी mining का मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी का यूजनेस ज़्यादा, तो उसीलिए वो ग्रीन वॉलेट करके उसका नाम दिया है, जहाँ पे कि ऐसा कोई Token रहेगा जो कि स्टेकिंग से चलता होगा, तो वो सारे Token को वहाँ पे आप रख सकते हो आज वॉलेट। और एक्सचेंज देखोगे ना, वो भी Green token exchange, यानी जितने सारे स्टेकिंग वाला Token है जहाँ पे कि mining होता नहीं, जो कि Green Token है, वो सारे Token को वहाँ पे वो लिस्टिंग करेंगे, यानी वो ग्रीन को थोड़ा सा बढ़ावा दे रहे हैं। आज उनका जो नाम दिया उन्होंने Grove Token के चलते। तो देखिए ये तो हो गया उनके बहुत सारे खास बात है। और ये अगर देखो कि कब लॉन्च हुआ था, पहला मार्च 2022 में ये Token मार्केट में आया था, ठीक है।
लेकिन अगर आप उसकी, चलो चलते हैं थोड़ा सप्लाई, अगर आप थोड़ा सप्लाई देखोगे ना, 100 क्वाड्रिलियन का टोटल सप्लाई अभी भी मार्केट में ओनली 2% सर्कुलर सप्लाई में आया हुआ है, यानी 98% अभी बाकी मार्केट में आने के लिए। तो देखिए कौन सी ऐसी टोकन है, कैसा, कौन से रिस्क में आप INVESTMENT करना चाहते हो जहां पे कि 98% सर्कुलेशन सप्लाई बाकी है ऑलरेडी, ठीक है। क्योंकि ज्यादा से ज्यादा सर्कुलेशन सप्लाई बढ़ेगा तो मार्केट में प्राइस गिरेगा, जहां तक कि उसका टोकन्स की यूटिलाइजेशन या फिर उसकी होल्डर नहीं बढ़ते। तो इनिशियली इस टोकन पर INVESTMENT करने से पहले थोड़ा सा सोचिएगा, ठीक है, थोड़ा सा रुकिए। अभी अगर आप चलते हो उसका रोड मैप देख लोगे, रोड मैप में या उनका जो Grove Keeper wallet है वो अभी तक आया नहीं है, टिक नहीं दिख रहा है मुझे। स्टेकिंग कर पाओगे, फार्मिंग कर पाओगे, ब्रिज उनका आ चुका है बोल के बोल रहे हैं। ग्रुप का उनका खुद का ब्लॉकचेन भी आने वाला है, उनका क्रेडिट कार्ड भी आने वाला है और वो बहुत जल्दी एनएफटी मार्केट प्लेस भी लेके आने वाले हैं। और साथ में उनका मकसद है कि मेटावर्स में भी एंट्री कर सकते हैं। तो ये उनका खास क्योंकि मार्केट में चल रहा है तो उन्होंने सोच लिया कि मैं भी ऐसा डालते रहूंगा तो लोग आके पैसा INVESTMENT करते रहेंगे। देखिए यहाँ पे जितने सारे मैं बात कर रहा हूँ ना, इसमें चले टोकन से बात करता हूँ। टोकन इसमें सेल करोगे तो आपको 10% का टैक्स लगेगा, क्योंकि सबसे ज्यादा टैक्स लगता है सेल्स में, तो सेल्स में 10%, तो 10% भी टैक्स लगेगा। 1% जाएगा लिक्विडिटी में ऑटोमेटेड, 1% बाय बैक। देखिए जैसे आप टैक्स में INVESTMENT जो पैसा आप सेल करते हो तो जो पैसा उनको कलेक्ट होता है, जो भी बायबैक का परसेंटेज रहता है, तो कोई भी इंडस्ट्री जो भी ब्लॉकचेन इंडस्ट्री रहता है तो वो बायबैक करने के लिए तुरंत बायबैक नहीं करता है, उस अमाउंट को रिजर्व रखता है जब मार्केट में कुछ चेंजेस आए, जैसे कि कोई मार्केट में ऑटोमेटिकली प्राइस नीचे डाउन जाता गया तो उसी को ही ऊपर लेने के लिए वो ऑटोमेटिक क्या करते हैं, बाय करते हैं। तो उसी टाइम पे मार्केट को स्टेबल रखने के लिए ये मैनिपुलेशन करते हैं, बाय करते हैं, खुद ही कंपनी बाय करता है, समझ लीजिएगा ये सारी चीजें। तो बाय बैक जो होता है तुरंत नहीं होता है। तो ये बाय बैक फीचर होता है एक तरह का मैनिपुलेशन फीचर है कोई भी टोकन्स की प्राइस को अप डाउन करने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे बर्निंग का भी फीचर उन्होंने डाल के रखा है, जो कि जो भी पैसा आएगा ऑटोमेटिक बर्न होता रहेगा। और ये मार्केटिंग और रिफ्लेक्शन जो भी 3% आएगा वो ऑटोमेटिक जो भी होल्डर रहेंगे उनको रिफ्लेक्शन पे मिल जाएगा। 3% उनके पास ऑटोमेटिकली रिटर्न जाएगा और वो सेव रखेंगे मार्केटिंग करने के लिए, ऑटो हालांकि ये इन्हीं के पास में जाएगा, ठीक है। 10% ऑटोमेटिक उनके 10% में से 3% उन्हीं के पास में, 1% उन्हीं, 4% उनके पास में जाएगा। सोच के चलिए आप बाय करोगे तो जो 5% का टैक्स लगेगा उसमें से भी 1% मार्केटिंग में, ठीक है। और बाय बैक 1 टका 2 टका तो उन्हीं के पास में जा रहा है।
ये बाईबैक अभी नहीं करेंगे, बाद में करेंगे, जैसे जैसे मार्केट में आएगा, ठीक है। अगर हम चलते हैं थोड़ा सा और चीज बता दूं, सबसे बड़ा मुझे जो कि हंसी आती इस प्रोजेक्ट में, सबसे ज्यादा मुझे फनी चीज लगता है, यहाँ पे एक है एंटी वेल सिस्टम, जो कि मुझे सबसे बड़ा खतरनाक लगता है। Anti whale system to prevent chart manipulation and protect investor. No one can hold more than 500 trillion Grove, ठीक है, कोई भी 500 ट्रिलियन से ज्यादा होल्डिंग कर ही नहीं सकता। और holders can sell more than 10 trillion, 10 trillion से ज्यादा बाय सेल भी नहीं कर सकते एक साथ में। और total token at once holders can only sell once every 6 hour, 6 घंटे से पहले आप सेल ही नहीं कर पाओगे। एक बार सेल करो तो 6 घंटे तक आपको वेट करना पड़ेगा, तभी जाके आप सेल कर पाओगे। यानी एक तरह का मैनिपुलेशन ऑफ प्राइस है। तो जहां पे मैनिपुलेशन ऑफ प्राइस रहता है तो ये कहाँ का डिसेंट्रलाइज्ड है भाई, ठीक है। क्रिप्टो का फंडा है डिसेंट्रलाइज, उसी को आप छोड़ो मत। अगर वो चीज नहीं दिख रहा है तो प्लीज उस टोकन से थोड़ा सा नमस्ते करके दूर रहिएगा, ठीक है। <laughs> और मेरा कुछ कहना नहीं उसमें। Auto liquidity, auto burn, marketing जो भी है, देखिए ये जो चीज बताया उन्होंने एंटी वेल सिस्टम, यानी ऐसा सिस्टम है जहां पे कि ज्यादा से ज्यादा डंप नहीं होगा प्राइस, जो कि आपको लगेगा अरे ये तो बहुत बढ़िया चीज है, मेरा प्राइस डंप ही नहीं होगा। यानी मैं ऐसा एक चीज बता दूं, मैंने एक ऐसा बलून बनाया जो बलून लाइफ में कभी भी फूटेगा नहीं। अगर मैं ऐसा बोलूं तो ये बलून रहा ये, ठीक है, ये है बलून। मैं बोलूंगा एक बलून है जो कभी फूटेगा नहीं, तो आप बोलोगे ये है बलून, लेकिन ये कंडीशन है, ये कभी फूलेगा नहीं। <laughs> मैं कभी उसको फुलाऊंगा नहीं या इसको कभी मैं हवा देके उसको गुब्बारा नहीं बनाऊंगा, तो भाई ये फूटेगा कैसे? ये तो हालांकि तो पूरा का पूरा मजाक बना के रखा है और कुछ नहीं। तुमने एंटी सिस्टम बना के रखा है, एक तरह का क्राइटेरिया बना के छोड़ दिया है जो कि डिसेंट्रलाइज्ड है ही नहीं। आप अपने तरीके से कुछ ऐसा सिस्टम बना के रखा है जो प्राइस को ऑटोमेटिक बढ़ाएगा घटाएगा जो भी कुछ करेगा, वो सिस्टम कैसे चलेगा मार्केट में, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ी दिक्कत। और चीज बता दूं यहाँ पे, आवर पार्टनर कौन है? We honor to announce an official partnership between the Grove Token business and a member of the royal family of Dubai. अगर आपको पता होगा जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है वहाँ पे 7 रॉयल फैमिलीज हैं, क्योंकि वहाँ पे 7 एमिरेट्स है, तो 7 अरब एमिरेट्स को चलाने के लिए, रूलिंग करने के लिए 7 अलग अलग रॉयल फैमिलीज हैं। तो उसी रॉयल फैमिलीज का कोई मेंबर होंगे जो कि उन्हीं का पार्टनरशिप करके रखें। अगर आपको बता दूं कि यूएई या फिर दुबई जो भी पकड़ लीजिए आप, वो एक तरह का डेमोक्रेटिक कंट्री है ही नहीं, यानी पब्लिक का वोटिंग सिस्टम नहीं है, तो उस जगह पे सेंट्रलाइज सिस्टम है, जो बोलेंगे वो आका, जो बोलेंगे आका वही चलता रहेगा। तो वो अगर क्रिप्टो इंडस्ट्री में आएंगे तो जो, जो डिसेंट्रलाइज का जो फंडामेंटल था वो कैसे चलेगा?
तो ये सरासर रिस्क प्रोजेक्ट है। प्लीज इस प्रोजेक्ट से मेरा सरासर कहना है कि दूर रहिएगा। हो सकता है कि आपको लगे कि मैं कुछ INVESTMENT कर लूँ, प्रॉफिट दिख रहा है, आप बोलोगे कमेंट सेक्शन में आके देखो भाई प्रॉफिट हो गया, आपकी मर्जी कर सकते हो। मैं गुजारिश करता हूँ कि मैं तो इसमें एक भी रुपये INVESTMENT नहीं करूंगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज आप INVESTMENT करिएगा, आपकी मर्जी, मेरा इसमें कोई रोक टोक नहीं है, ठीक है। All the best and take care.